हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा Gooru Navigator एप्लीकेशन में Pre work, post work या असाइनमेंट जो हमें ट्रेनर देते हैं उसे हम कैसे करते हैं। वेल, सबसे पहले मैं उन सभी का thank you करना चाहूँगा जिन्होंने मुझे सब इनकरेज करा नेक्स्ट वीडियो बनाने के लिए। मैंने इस टॉपिक पर एक वीडियो पहले भी बनाया है जिसमें आपको बताया कि Gooru Navigator एप्लीकेशन में आप लॉगिन कैसे करेंगे, उसमें साइन इन कैसे करते हैं लिंक के थ्रू। अगर आप फ्यूचर परफेक्ट का कोर्स कर रहे हो then आपको Gooru Navigator app use करने के लिए बोला गया होगा, आपके ट्रेनर ने आपको इंट्रोड्यूस करवाया होगा, आपसे डाउनलोड करवाया होगा। बट अभी भी अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है Gooru Navigator में कि कैसे क्या करना होता है, कैसे साइन इन करना होता है, कैसे मुझे उसमें अकाउंट बनाना होता है, तो वो मैं आपको इस वीडियो में बता दूंगा, ठीक है। अगर आपने लॉगिन करना अभी तक नहीं सीखा तो आप मेरी पहले वीडियो देख लो, उस वीडियो का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ पे चेकआउट कर सकते हो। ओके, तो मैं भी यहाँ से Gooru Navigator एप्लीकेशन ओपन कर लेता हूँ। और ये है हमारा Gooru Navigator एप्लीकेशन, ऐसा कुछ दिखता है। जब आप इसमें लॉगिन कर लोगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस होगा। यहाँ पे सफ़ेद कलर का आपको यहाँ पे दिख के आ जाएगा और यहाँ पे आपका जो बैच नंबर है वो आपको दिखाई देगा। जैसे यहाँ पे मेरा 173 है। अब हम इसको सिंपल यहाँ से ओपन करेंगे, इस पर क्लिक करेंगे एंड अभी इसके बाद हम हमारे सामने यहाँ पे स्क्रीन पे आ जाएगी वो सारी Pre work, post work और जो भी हमें दिया गया है वो सारी चीज़ें आप देख सकते हैं। यहाँ पे 27 से लेके 28 डे तक का यहाँ पे मुझे असाइन किया गया और मैंने अभी तक जो किया है वो मतलब इसका एक टाइम पीरियड होता है, उसके बाद ये ऑटोमेटिक वहाँ से फिर मूव हो जाता है, ठीक है। तो अभी यहाँ पे मुझे 27 का दिया गया है। मैं आपको बता दूं कि Pre work कौन सा होता है, Post work कौन सा होता है और आपको जो असाइनमेंट, जो एक्सरसाइज आपको करने के लिए दिया जाता है वो कौन सा होता है, इसमें आप उसको कैसे पहचानोगे। तो देखो मैं आपको बता देता हूँ सिंपल शॉर्ट में, ठीक है, ज़्यादा वीडियो बड़ा नहीं करते हम। ये जो ग्रीन वन आपको दिख रहा है, ग्रीन वाला इमेज जिस पे आपको विंडोज़ जैसा कुछ बन के आ रहा है आइकन, इस पर अगर आप क्लिक करोगे, यहाँ पे इस पर हमने क्लिक किया, then आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा Pre work वीडियो। इस पर लिखा भी आ रहा है Pre work वीडियो। तो आप यहाँ पे आपको एक वीडियो दिखाई जाएगी। इस वीडियो में आप एक वीडियो, दो वीडियो, कितने वीडियो हो सकते हैं आपके लेसन के अकॉर्डिंग डिपेंड करता है कि वो चैप्टर कितना बड़ा या फिर क्या है, ठीक है। तो आप इस वीडियो में अपना कितना टाइम स्पेंड कर रहे हो, कितना टाइम आप यहाँ पे दे रहे हो, ये सारी चीज़ें रिकॉर्ड होती है। मतलब आपको भी दिखाई देगा जब आप इसको फिनिश करोगे, नीचे आपको दिख रहा है फिनिश बटन, जब आप इसको फिनिश करेंगे आपको भी दिखाई देगा कि आपने यहाँ पे कितना टाइम अपना स्पेंड किया है और आपके ट्रेनर को भी दिखाई देगा कि आप यहाँ पे कितना टाइम अपना दे रहे हो। अगर आपकी वीडियो नहीं चल पा रही है, अगर आपको नेटवर्क इशूज़ आ रहे हैं, आप या फिर मार्केट में चल रहे हो, आपको वीडियोज़ की साउंड नहीं आ रही, then आप यहाँ पे पीडीएफ भी रीड कर सकते हो। आपको पीडीएफ रीड करने का यहाँ पे ऑप्शन आ रहा है, रीड पीडीएफ और टेक्स्ट। ओके, तो ये था हमारा Pre work. आप यहाँ से Pre work चेकआउट कर सकते हो, ग्रीन वाला ध्यान रखना, ग्रीन वाला आपका Pre work. उसके बाद यहाँ पे ब्लू वाला आपको दिखाई दे रहा होगा, ब्लू कलर में उसमें परसेंटेज का, का साइन बन के आ रहा है। हम इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा फिर कि आपका क्या एक्सरसाइज है, समरी एंड मेन आइडिया, ये मेरे चैप्टर का नेम है। एंड यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा होगा कि आपको कुछ सारे क्वेश्चंस दिए गए हैं, उसके आपको एमसीक्यू होते हैं, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस। आपको कई सारे क्वेश्चंस के आंसर भी दिए जाएंगे, आपको उसमें से बस चूज़ करना होगा और सबमिट करना होगा। टोटल 5 क्वेश्चन होगा। जैसे यहाँ पे मेरे सामने कुछ क्वेश्चन आ रहा है, मैं इसको रीड करता हूँ।
ओके, जैसे आपने ऐसे सेलेक्ट किया आपने, एंड यहाँ पे फिर आप, आप कितने हैप्पी हो, मतलब आप कितने सेटिस्फाई हो इस आंसर को देखकर, आप वो नीचे में इस चीज़ को फिल कर सकते हो। जैसे इमोजी दिए गए कि आप अगर कंफ्यूज हो, आपको लग रहा है कि नहीं मैंने गलत आंसर किया, तो आप यहाँ पे ये वाला डाल सकते हो, ये वाला डाल सकते हो, ये वाला डाल सकते हो, ठीक है। एंड उसके बाद आप यहाँ से कंफर्म कर दोगे, फिर आपके सामने नेक्स्ट क्वेश्चन आएगा तो वो आप कर सकते हो। तो इस तरह से आप अपना एक्सरसाइज कंप्लीट कर सकते हो, ठीक है। बाकी का मैं क्वेश्चन बाद में कर दूंगा, रहने देता हूँ अभी। एंड उसके बाद आपको यहाँ पे जो Post work है गाइस, वो आपको दिख रहा होगा ऑरेंज कलर में, यहाँ पे internet का साइन आ रहा होगा और ब्राउजिंग का साइन, एंड उस पर स्लैश लगा हुआ ये वाला आपको दिख रहा है ऑरेंज वाला। आप इस पर जब क्लिक करेंगे यहाँ पे, देन यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा होगा कि डे ट्वेंटी फाइव दिखा रहा है post work dot P D F. आप यहाँ से चाहो तो आप इस चीज़ का पी डी एफ भी डाउनलोड कर सकते हो, यहाँ से देख सकते हैं। यहाँ पे आपको ये जो लिंक दिया गया ये लिंक है, आप इस पर क्लिक करेंगे आपको यहाँ से फिर पी डी एफ भी मिल जाएगा। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे कह रहा है कि read a story and write write down the main idea. तो इस तरह से आपको Post work असाइन किया जाएगा, आप इसका आंसर यहाँ पे फिल कर सकते हो। आप इस पर क्लिक करेंगे, ये जो आपको स्टोरी लिखा हुआ आ रहा है बीच में, इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पे कुछ थोड़ा सा ये इंटरफेस खुल के आएगा। और जैसे आप यहाँ पे अपना आंसर लिख सकते हो, मैंने इस तरह से आंसर लिख दिया यहाँ पे। एंड अगर आपको कुछ वीडियोस वगैरह बनाने के लिए बोला गया है तो आप यहाँ पे वीडियो हो, ऑडियो हो या फिर इमेज हो, आप यहाँ से अपलोड पे क्लिक करेंगे एंड then आप यहाँ से कोई भी फाइल को सेलेक्ट करके आप डाल सकते हो, ठीक है। या फिर आप चाहो तो यहाँ पे अगर कोई यूआरएल है तो आप यूआरएल डाल सकते हो, ओके। एंड उसके बाद आपको यहाँ पे सेव पे क्लिक करना और सेव कर देना है, ठीक है। तो जिस तरह से ये आपका होता है Post work एंड वो होता है आपका Pre work. तो गाइज होप करता हूँ कि आपको समझ में आया होगा कि Post work और Pre work क्या है।
इस Video के बाद भी अगर आपको कोई दिक्कत आ रही है इसे यूज़ करने में या फिर कुछ और आपको पूछना है, कुछ और क्वेरी है आपकी, आप मुझे कमेंट करेंगे, मैं आपको कमेंट में रिप्लाई करूँगा और वहाँ पे आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व करने की कोशिश करूँगा। और भी इस तरह की टेक्निकल वीडियोस के लिए मेरे Channel को SUBSCRIBE ज़रूर कर लेना और हो सके तो इस Video को शेयर कर दो ताकि जिन्हें नहीं पता उन्हें भी पता चल सके। Thank you for watching. जय हिंद दोस्तों।